Redmi Note 5 Pro के लिए MIUI CAF का लेटेस्ट अपडेट आ गया है 12.5.3। इसका जो पिछला अपडेट था 5.12.5.1 था, तो उसका वीडियो आप देख लेना। उसके बाद जो यहाँ पे चेंजेस हुए उनके बारे में ज़्यादातर यहाँ पे फोकस करने वाला हूँ। बाकी पिछले अपडेट की वीडियो आपको आई बटन पे देखने को मिल जाएगी। और इस रोम को जो है फ्लशिंग मेथड तो आपका सेम रहेगा, लेकिन फ्रेम रेट जो होता है तो वो आपको यहाँ पे एक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन पे। तो इस रोम के लिए स्पेशली आप जो है उसे यूज़ करना, जो कि आपको रोम फ्लश करने से पहले आप चाहो तो फ्लश कर लो या बाद में भी फ्लश कर सकते हो। तो रोम बिल्कुल फ्लशिंग आपका मतलब सेम ही रहेगा जैसा आप करते हो उसी तरीके से, बस फ्रेमवेयर आपको दूंगा जो उसको आपको जो है फ्लश कर लेना है। बाकी चलिए देखते हैं इस अपडेट में जो है हमें क्या कुछ चेंजेस मिलता है। जैसा कि माई डिवाइस के अंदर अगर आप देखोगे तो MIUI CAF का 12.5.3 Stable बिल्ड हमें देखने को यहाँ पे मिल जाता है। और अगर हम यहाँ पे चलते हैं इसके ऑल स्पेक्स के अंदर, तो ऑल स्पेक्स में अगर आप देखोगे तो 1.8 गीगाहर्ट्ज़ है, हालांकि ये ओवरक्लॉक्ड है 2.21 और एंड्रॉइड वर्जन आपका 10 है। और सिक्योरिटी पैच इस बार अपडेट कर दिया गया है, बिल्कुल आपका यहाँ पे 1 जून 2021 का सिक्योरिटी पैच अपडेटेड मिलता है। कर्नल आपका यहाँ पे Gerimis OS जो कि पहले भी देखने को मिलता था, ओल्ड गेम कर्नल है। और यहाँ पे आपका ऐप बोल्ट फिलहाल लेटेस्ट एनिमेशन के साथ ही मिलता है। कंट्रोल सेंटर भी आपका काफ़ी स्मूथ है। और जैसे कि आपको यहाँ पे एडिट पे दिखा दूँ तो एडिट पे आपका जो है New Xiaomi Parts ऐड किया गया इस बार, यहाँ पे एफ पी एस इन्फो आपको मिल ही जाता है। हालांकि इसके अंदर आपका wifi plus hotspot same time पे काम नहीं करता है, तो आप देख सकते हो। बाकी आपका यहाँ पे Xiaomi Parts के अंदर एम आई साउंड एनहेंसर जो है काम नहीं कर रहा है। और यहाँ पे आपका जो है फास्ट चार्ज मिल जाता है, नीचे आपको सलिनेक्स जो कि परमिशन मिल जाता है, क्लियर स्पीकर और टच बूस्ट मिल जाता है। वॉल्यूम पैनल आपका लेटेस्ट रहने वाला जैसा कि पहले भी हमें देखने को मिलता था। और जो पावर मेन्यू है वो भी आपको दिखा दूँ तो ये भी जो है बिल्कुल लेटेस्ट ही देखने को मिल जाता है। आपका जो यहाँ पे ऐप ओपनिंग है इसके अंदर आपको डिले नहीं मिलता, ये जो है फास्ट है। तो आपको यहाँ पे प्ले स्टोर पे दिखा दूँ, प्ले स्टोर पे ज़्यादातर पता चलता है यहाँ पे, तो आप देख सकते हो प्रॉब्लम आपको यहाँ पे ऐप ओपनिंग को लेकर के देखने को नहीं मिलेगी। रिसेंट भी आपका स्मूथ है। और यहाँ पे रैम आपका पिछले अपडेट जैसा ही देखने को मिलता है, one point seven G B free मिल जाता है फोर जी बी के अंदर। और यहाँ पे जो हमारा कैमरा है फिलहाल ये भी आपको पहले जैसा ही देखने को मिलेगा, तो इसके अंदर भी आपको कोई चेंजेस नहीं मिलती है, सेम है पिछले अपडेट जैसा ही। और जी कैम तो फिलहाल आप यूज़ कर ही सकते हो, इसके अंदर आपको कोई दिक्कत नहीं है। स्लो मोशन एंड बाकी सारी चीज़ें भी आपकी बिल्कुल अच्छे से काम कर रही है। बाकी इस बार क्या हुआ है कि इस बार एप्लीकेशन आपके ज़्यादातर जो है यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट कर दिए गए हैं। जैसे कि गैलरी की बात करूँ तो आप देखोगे तो यहाँ पे ऑल एंड कैमरा का ऑप्शन दे दिया गया जो कि बिल्कुल लेटेस्ट में मिलता है। और यहाँ पे हालांकि आपका जो प्ले स्टोर है ये अभी सर्टिफाइड नहीं मिलता, तो इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन पर वीडियो दे दूंगा, तो आप जो है रूट करके सर्टिफाइड कैसे करते हो सारी चीज़ें आप देख लेना, उस पर कर पाओगे। और यहाँ पे टूल्स के अंदर भी सब कुछ सेम है, एफ एम आपका काम कर रहा है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी पहले जैसे ही आपका क्वालिटी हो या फिर आपका एफ पी एस इन्फो हो, सेम बिल्कुल पहले जैसे देखने को मिल जाता है। कॉलिंग के अंदर भी आपका सब कुछ सेम पिछले अपडेट जैसा ही है, वोल्टी काम कर रहा है।
वीडियो कॉल अभी भी जो है बिल्कुल कट हो जा रहा है करते हैं तो। बाकी ब्लूटूथ ऑडियो काम कर रहा है, वाईफाई कॉलिंग काम नहीं करता, तो वोल्टी आपका ऐसे वर्किंग मिल जाता है। और अगर हम यहाँ पे चलते हैं सेटिंग में, जो कि एक्स्ट्रा फीचर है इसका, तो यहाँ पे अगर आप चलोगे तो स्टेटस बार का स्टाइल तो फिलहाल आपको सेम मिल जाता है। यहाँ पे नेटवर्क ट्रैफिक जैसे कि मैं ये वाला यूज़ कर रहा हूँ कस्टम वाला, जो कि अच्छा रहता है, कस्टमाइज भी दिया गया है। तो यहाँ पे आपका जो स्टेटस बार का लोगो है इसके अंदर जो है आपका ऊपर वाला फर्स्ट देखोगे न्यू मिल जाता है। और यहाँ पे एक स्मोक का लोगो था जो कि रिमूव हुआ है, तो कुछ को रिमूव हुए हैं और कुछ न्यू यहाँ पे ऐड हुए हैं। बाकी लास्ट में आपका यहाँ पे साइज आइकन नोटिफिकेशन जो दिया गया है ये आपको न्यू मिल जाता है। तो इसमें आप जो है नोटिफिकेशन आइकन्स का जो साइज़ है वो कंट्रोल कर पाओगे, कितना आपको चाहिए तो ये चीज़ कंट्रोल कर पाओगे, ये चीज़ आपको देखने को मिलता है। साथ साथ नीचे अगर आप देखोगे तो नंबर ऑफ यहाँ पे नोटिफिकेशन आइकन मिलता है। तो ये दो ऑप्शन है जो कि आपको यहाँ पे न्यू मिलने वाले हैं, साइज़ आइकन और साथ साथ नंबर ऑफ नोटिफिकेशन आइकन। तो ये दो ऑप्शन न्यू मिलते हैं यहाँ पे। पल्स के अंदर आपको कोई चेंजेस नहीं मिलता, ये सारी की सारी सेटिंग्स आपकी पहले वाली है। और यहाँ पे आपका जो कस्टम हेडर है इसके बारे में भी पिछले अपडेट में समझाया तो आप देख लेना उसमें। बाकी यहाँ पे जो है आपका सेम रहने वाला, इसके अंदर कोई चेंजेस हमें देखने को नहीं मिलता है। तो यह हेडर आपका पहले जैसा ही मिल जाता है यहाँ पे काफ़ी सारे। और जैसे कि यहाँ पे आपका एनिमेशन डिस्प्ले हो गया, सो एज आपको साइड में देखने को मिलेगा, एज हल्का हल्का साइड में, तो आप यहाँ से ऑफ कर सकते हो। बाकी जेस्चर भी आपका पहले जैसा ही है। लॉक स्क्रीन वाला ऑप्शन प्रीमियम वालों के लिए है, थीम भी प्रीमियम वालों के लिए है, नोटिफिकेशन वाला भी ऑप्शन फिलहाल प्रीमियम वालों के लिए है। बाकी यहाँ पे पर्सनल नेटवर्क वाला पिछले अपडेट में बताते हैं सब चीज़ों के बारे में, और जेस्चर भी प्रीमियम, बटन भी प्रीमियम। तो यहाँ पे ज़्यादातर आपको प्रीमियम वाले के लिए देखने को मिलता है। बैटरी के अंदर आपका यहाँ पे बैटरी की बात करें तो बैटरी पिछले अपडेट से थोड़ी सी यहाँ पे इंप्रूव ज़रूर हुई है, पिछले अपडेट के मुकाबले आपको थोड़ी बेटर देखने को यहाँ पे बैटरी बैकअप मिलने वाला है। और जैसे कि सोमी पार्ट्स यहाँ पे मिल जाते थे, फिलहाल ऑलरेडी आपको दिखाई चुका हूँ, और बाकी के ऑप्शन आपको पहले वाले ही देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे आपका जो कास्ट है ये फिलहाल आपका बिल्कुल अच्छे से काम करता है, तो कास्ट के अंदर आपको दिक्कत देखने को नहीं मिलती। और वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन भी फिलहाल आपका यहाँ पे सब कुछ सेम मिल जाता है पहले की तरह बिल्कुल, तो यहाँ पे भी कोई चेंजेस नहीं है। आप थीम अप्लाई कर पाओगे, थीम स्टोर आपको चाइनीज़ में ही देखने को मिल जाता है। और इस बार जो है लॉक स्क्रीन के अंदर से ऑलवेज ऑन डिस्प्ले एओडी को रिमूव कर दिया गया है, जो कि पिछले अपडेट में था। बाकी के ऑप्शन आपके सेम रहने वाले हैं यहाँ पे, बस एओडी यहाँ से रिमूव हुआ है। चार्जिंग एनिमेशन भी आपको नॉर्मल मिल जाता है। डिस्प्ले के अंदर आपका यहाँ पे जो रीडिंग मोड है ये बिल्कुल अच्छे से काम कर, अगर आप देखोगे तो यहाँ पे फिलहाल ये जो है पहले से काफ़ी बेटर जो है अच्छे से काम करने लग गया है। कलर स्कीम आपका मिल जाता है जो कि आप यहाँ पे यूज़ कर पाओगे। तो ये सारी चीज़ें जो है बिल्कुल पहले जैसी ही मिल जाती है। साउंड एंड वाइब्रेशन की बात करें तो जैसे कि आपका सोमी पार्ट के अंदर एम आई साउंड एनहेंसर जो कि काम नहीं करता, लेकिन यहाँ पे ये वाला जो है काम करता था, इसे आप यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे आपका जो है नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर स्टाइल जो कि हो गया, ये सारी चीज़ें आपको सेम मिलेगी। तो यहाँ पे जो है आपको कोई चेंजेस नहीं मिलता इस अपडेट के अंदर, ये कि पूरी की पूरी आपकी पहले जैसी है। और यहाँ पे होम स्क्रीन मिलता है जिसमें आपका सिस्टम नेविगेशन दिया गया, हालांकि आपका जो जेस्चर है ये बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है, तो आप इसका यूज़ जो है आराम से कर पाओगे। जब भी आप यहाँ पे स्विच करो नेविगेशन बटन या जेस्चर में तो कुछ सेकंड थोड़ा सा वेट करना, उसके बाद यूज़ करोगे, ये जो है काफ़ी स्मूथ के साथ आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे और काफ़ी अच्छे से काम करता है। हालांकि आपका यहाँ पे अगर हम नीचे बात करें, यहाँ पे देखने को मिलता है स्वाइप ऑफ गूगल असिस्टेंट, लेकिन यहाँ पे जो है ओके गूगल काम नहीं करता। बाकी सर्च बार आप चेंज कर पाओगे, नीचे अरेंज आइटम इन रिसेंट मिल जाता है। तो ये सारी सेटिंग्स हमें यहाँ पे मिलती है।
और सिक्योरिटी के अंदर तो आपका फिंगरप्रिंट फेस अनलॉक दोनों ही अच्छे से काम करता है और यहाँ पे फिंगरप्रिंट अनलॉक आफ्टर रीबूट जैसे कि देखने को मिलता है इसके अंदर, तो यहाँ पे मिल जाएगा। प्राइवेसी प्रोटेक्शन लेटेस्ट है, बैटरी भी आपको बता ही दिया, ऐप्स के अंदर भी सब कुछ सेम है। और एडिशनल सेटिंग्स के अंदर अगर आप देखते हो तो यहाँ पे लैंग्वेज जो है काफ़ी सारी आपको मिल जाती हैं, जैसे पहले मिलती थी इंडोनेशियन लैंग्वेज भी अवेलेबल है इसके अंदर, बाकी की लैंग्वेज भी सेम है और बाहर भी आपका सब कुछ सेम मिल जाता है। स्क्रीन टाइम फोकस मोड मिल जाता है, स्पेशल फीचर्स भी आपका सेम है। तो यहाँ पे नीचे जो है हमें फिलहाल कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलता। और एंटू स्कोर देखोगे तो वन लाख फिफ्टी वन थाउजेंड देखने को मिल जाता है, जो कि पिछले अपडेट की बात करें पिछले अपडेट में करीब वन लाख फिफ्टी सिक्स या फिफ्टी सेवन थाउजेंड के करीब जो है देखने को मिलता था। तो यहाँ पे थोड़ा सा डाउन हुआ है। लेकिन अगर हम बात करते हैं इसके गेम टर्बो के बारे में गेम के अंदर, तो यहाँ पे जो है गेम टर्बो के अंदर वॉइस चेंजर देखने को मिलता है, लेकिन ये काम नहीं करता, तो आप इसका यूज़ नहीं कर पाओगे। और हमारा जो ग्राफिक है वो फिलहाल सेम रहने वाला है, स्मूथ पे हाई, बैलेंस पे हाई और एचडी पे हाई तक। तो हम यहाँ पे स्मूथ एंड हाई पे फिलहाल खेलने वाले हैं। और बात करूँ यहाँ पे परफॉर्मेंस को लेकर के, तो परफॉर्मेंस आपकी रोम की जो है काफ़ी अच्छी मिलती है। तो आप यहाँ पे गेम भी अगर आप करना चाहते हो तो कर सकते हो, अगर आप ग्राफिक अनलॉक करते हो तो आपको जो है परफॉर्मेंस ज़रूर काफ़ी बेटर मिलेगा। हालांकि यहाँ पे अगर एन टू टू स्कोर एक दो बार और अगर हम टेस्ट करते हैं तो अप डाउन थोड़ा बहुत होता रहता है, लेकिन यहाँ पे हम बात करें परफॉर्मेंस की तो परफॉर्मेंस ज़रूर यहाँ पे काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। तो इसमें इतनी कोई दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलती है, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है। कस्टमाइजेशन भी आपको यहाँ पे जैसे कि एस पी रोम जैसी थोड़ी बहुत आपको मिली जाती है, क्योंकि ये फ्री वाला है, प्रीमियम वाला नहीं है। इसका प्रीमियम भी आता है इनके ग्रुप पे ही। तो अगर आप कहोगे तो मैं उनके ग्रुप का जो है डिस्क्रिप्शन पे चलो आपको लिंक दे देता हूँ, तो अगर आप ज्वाइन करके चाहो तो वहाँ से बाय भी कर सकते हो। इनका पेड वाला भी आता है, फिलहाल ये जो है फ्री वाला है। तो यहाँ पे जो है यही सारी चीज़ें हैं। बाकी आप रोम फ्लश करो तो सेम ही रहेगा, फ्लशिंग मेथड बिल्कुल सेम रहेगा, बस फर्मवेयर जो दिया जाएगा आपको एफ डब्ल्यू, तो उसको आप जो है फ्लश कर लेना इस रोम के लिए। अगर आप चाहो तो वहाँ पे फ्लश कर लेना, रोम फ्लश करने से पहले आप चाहो तो फ्लश कर लो या फिर फ्लश करने के बाद चाहो तो। तो बस यही सारी चीज़ है आज की इस वीडियो के अंदर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो जब भी अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.